आज मैं लेकर आई हूँ आम की लौजी यानी कि खटमीठवा अचार बनाने का बिल्कुल आसान और सिंपल तरीका। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। नमस्कार, Rani kitchen में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे आम लेना है। तो यहाँ पे हमने छोटे साइज़ का आम लिया है। इसको हम ऊपर का डंठल हटा करके इसको छील करके तैयार कर लेंगे। बिल्कुल अलग मसालों के साथ बहुत ही टेस्टी चटपटा हम लौजी बना करके तैयार करेंगे। तो सबसे पहले आम को छील करके तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की हर जानकारी आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो ये देखिए, इस तरह से आम को छील करके तैयार कर लेना है। बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। इसे पूड़ी पराठे के साथ आप बना करके रख लीजिए और इसको खाते रहिए। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो बच्चों को काफ़ी पसंद आता है, बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे। तो कुछ स्पेशल मसालों के साथ मैं इसको आज बनाने वाली हूँ और बिल्कुल अलग तरीका है, नया तरीका है, तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो देखिए, आम को इस तरह से छील करके तैयार कर लेना है। तो अगर आपने इस तरह से लौजी नहीं बनाई है तो ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो सीज़न का चीज़ है फ्रेंड्स, तो आप एक बार इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर खाएं। और ये देखिए, हमने सारे आम को छील करके तैयार कर लिया है। अब इसको दो टुकड़ों में हमने काट लिया है और बीच में जो बीज होता है इसको निकाल करके अलग कर लें। तो आप चाहें तो बड़े साइज़ में भी इस पीसेस को काट सकते हैं या तो आप छोटे साइज़ में इसको काट करके तैयार कर सकते हैं। तो मन चाहे पीस में आप इसको कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने इस तरह से दो दो टुकड़ा पहले किया, इसके बाद उसमें चार फाँकी कर करके एक आम में सारे आम को इसी तरह से तैयार कर लेना है। बीज को बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल करना है। तो इसी तरह से काट करके तैयार कर लेते हैं सारे आम को। तो ये देखिए, आम को हमने कट कर लिया है। चलिए गैस की तरफ चलते हैं और इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे सरसों का इस्तेमाल किया है, तेल का। आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच जीरा का इस्तेमाल करेंगे। जीरा से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। यहाँ पे हमने सरसों के दाने लिए हैं एक बड़े चम्मच, आधा छोटे चम्मच हमने यहाँ पे कलौंजी ली है और अजवाइन लिया है। यहाँ पे सौंफ लिया है एक चम्मच, हींग डाल देंगे, दो चुटकी भर हींग डाल देंगे और इसमें दो तेज़पत्ता हमने इस्तेमाल किया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सरसों का तेल घर का है फ्रेंड्स, इसीलिए इसमें गांज आ रहा है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसमें आम डाल देंगे और इसको भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट ही आम को भूनना है, ज़्यादा आम को नहीं भूनना है, नहीं तो आम जो है कड़ा हो जाता है उसका ऊपर का हिस्सा, तो खाने में उतना टेस्टी नहीं लगता है। तो आम को ज़्यादा ना भूनें। तो ये देखिए, हमने केवल मिक्स ही किया है। अब इसमें डाल देते हैं कुछ मसाले। तो हल्दी पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्ची का पाउडर डाल देंगे। तो मीठा, चटपटा और तीखा सभी इसमें इस्तेमाल हमने की है। तो डेढ़ चम्मच इसमें हमने लाल मिर्ची डाली है। काली मिर्च का पाउडर एक छोटे चम्मच डालेंगे।
यहाँ पे हमने सौंफ का पाउडर लिया है, सौंफ को पीस लिया है, इसका पाउडर हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे स्वादानुसार नमक डाल देंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ों को हमने डाल दिया है। अब इसको वापस से फिर से मिक्स करेंगे मसालों को। इस टाइम पे गैस का फ्लेम लो ही रखें, नहीं तो मसाले जल जाएंगे और आपकी लौजी जो है टेस्टी नहीं बनेगी। तो ये देखिए हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसमें डाल देते हैं पानी। तो हमने यहाँ पे दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। तो इसको चला लेंगे पहले, इसके बाद दूसरा कप भी डाल देंगे इसमें। तो ये देखिए मैंने टोटली दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। इससे आम भी अच्छे से पक जाएगा और हार्ड नहीं होगा आम के ऊपर का हिस्सा। अब इसमें डाल देते हैं गुड़। तो गुड़ की जगह आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितना मीठा आपको पसंद है उसके हिसाब से आप चीनी या गुड़ अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर दिया है। ढक करके इसको पकाएंगे। तो हाई फ्लेम पर ही हमने इसको पाँच से छः मिनट तक पकाया है। चेक कर लेते हैं एक बार। ये देखिए काफ़ी अच्छे से गुड़ जो है मेल्ट हो गया है और आम भी थोड़ा-थोड़ा पक गया है। तो इसको चला लेते हैं। बहुत ही टेस्टी लौजी लगती है फ्रेंड्स। तो आम को चेक कर लेते हैं और ज़्यादा हम इसको नहीं पकाएंगे। तो पहले आम को चेक कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे तरीके से ये आम जो है पक गया है। ये देखिए आम अच्छे से पक करके तैयार हो गया है। तो हम इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, हल्का सा इसमें केवल चिपचिपापन होना चाहिए, क्योंकि बाद में ये थोड़ा सा गाढ़ा होता है फ्रेंड्स, तो इसलिए हम इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तो ये देखिए तैयार हो गया है, बहुत ही टेस्टी लौजी बनी है। तो आप इस तरह से खट्टा मीठा अचार बना करके घर में आप स्टोर करके इसको रख सकते हैं। जब भी आप पूड़ी पराठा बनाएं उसके साथ आप इसको गर्मा गर्म परोस सकते हैं। तो आज की हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.